नमस्कार दोस्तो प्लेगनंसी के बात्स टख़बिक पर बात करते हैं वीदोश्य शुरू करते हैं दूस्तों प्रिग्नन्सी के दोरान महिलाओं के शरीर में काफी ज़्यादा हार्मोनल परिवर्पन होते हैं जो प्रिग्नन्सी को सपोर्ट करने के उद्यस्य से बढ़ने लगते हैं इन हार्मोन्स के काण काफी ज़्यादा साइड इफिक नजर आते हैं कभी-कभी यह काफी ज्यादा परेशानी भी पैदा करते हैं तो कभी-कभी यह फायदा दे प्रेगनंसी के दोरान प्रेगनंसी हार्मोन पढ़ने की वज़ा से महिलाओं के शरीर में काफी ज्यादा बालों को मजबूटी मिलती है, उनकी उम्र काफी लंबी हो जाती है वैं मस्बूत हो जाते हैं महिलाओं के बाल काफी जादा बढ़ने लगते हैं कई बार हाथ और पैरों के बालों को भी बढ़ते वे देखा गया है यह हार्मोन का side effect होता है लेकिन जैसे ही हार्मोन महिला के शरीर में प्रगनंसी के बाद कम होने लगते हैं वैसे वैसे जो बाल पहले से ही अपनी उम्र पार कर चुके हैं वैं जढ़ने लगते हैं और यह समाने से चाला जढ़ते हैं लेकिन प्रेगनसी के बाद बाल जणने के इस परमुक कारण के अलावा भी बहुत सारे कारणों हो सकते हैं जिनके वज़ेसे बाल जणने लगते हैं तो आप उनका विध्यान रखें तो बालों की जण्ड़े, अपने पुरानी अवस्था में आ जाती हैं, तो बाल दीज से ज़ड़ने लगते हैं प्रगनंसी के दोरान महिलाओं के शरीर में पोषटत्रथवर की कमी हो जाती है, जिसकी वज़े से बाल ज़ड़ सकते हैं अगर महिलाओं को किसी प्रकार का संक्रमन लग गया है तो भी महिलाओं के बाल जढ़ सकते हैं अगर महिलाओं को PCOD की समस्या है अर्थार पॉलिसिटिक और वेरी सिंड्रम की अवस्था है तो प्रेगनंसी के बाद बाल जढ़ते हैं जिन महिलाओं को प्रेगनसी के दोरा हाईपर्थायरट की समस्या होती है डिलीवी के बाद उनके भी बाल जड़ते हैं अगर महिलाओं को किसी भी प्रकार की अलर्जी प्रेगनसी के बाद उनकी स्किन में नज़र आती है खासकर सिर्की स्किन में नज़र आती है तो महिलाओ के बाल जढ़ने लगते हैं, अगर महिला के मन में किसी प्रकार का उखाद घर गे आहा है, महिला तनाव में रहने लगी है, तो इस प्रकार के हार्मोन पूट सब्जिद होते हैं जो बालों को जढ़ने के जिश्य दिदार होते हैं, आप घर में शिशु आ गया तो अकसर महीला उसकी लेगवाल में इतना जाद इनमोल गहतीए कि वेवख अपने शरीब का अपने पोशन का ध्यान नहीं रख पातीए, अपने खाने पीने का ध्यान नहीं रख पातीए, ना समय से सोतीए, दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर आप हमसे इस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं या अपनी कोई बात रखना चाहते हैं या हमें कोई सेजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्य हमसे अपनी बात रख सकते हैं दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें और अपने दोस्तों को भी शेर करें धन्यवाद